नमस्कार दोस्तों, Sahitya Samadhan के मंच से मैं डॉ. रीता गौड़ आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। दोस्तों, निराला जी जो छायावाद के महत्वपूर्ण आधार स्तंभ माने जाते हैं, उनकी बहुत सारी रचनाएँ NET/JRF के पाठ्यक्रम में प्रस्तावित हैं और भूलवश एक रचना उनकी पढ़ाने से रह गई, क्योंकि मेरी स्मृति में कहीं ये बात रही कि राम की शक्ति पूजा शायद हमारे पाठ्यक्रम में नहीं है, लेकिन जब मैंने ध्यान से देखा तो मुझे पता चला कि राम की शक्ति पूजा भी पाठ्यक्रम में है। तो चलिए, निराला जी की शेष कविताओं पर हम चर्चा कर ही चुके हैं, तो आज इस सत्र में शुरू करते हैं राम की शक्ति पूजा। और सबसे पहले राम की शक्ति पूजा से संबंधित जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनकी जानकारी प्राप्त करते हैं। बहुत बार NET/JRF में प्रश्न आते हैं आचार्य शुक्ल जी के कथनों से संबंधित, बच्चन सिंह जी के कथनों से संबंधित और डॉक्टर नगेंद्र के इतिहास से। तो सबसे पहले इन तीनों विद्वत जनों के इतिहास ग्रंथों में जो कुछ भी कहा गया है निराला के विषय में, राम की शक्ति पूजा के विषय में, उन्हें यहाँ हम एक बार समझ लेते हैं ताकि हमारी स्मृति में वे हमेशा के लिए मौजूद रहें। तो सबसे पहला बिंदु जो आचार्य शुक्ल ने कहा वो है निराला जी पर बंग भाषा काव्य शैली का प्रभाव समास गुम्फित पदवल्लरी, क्रियापद के लोप आदि में स्पष्ट झलकता है। यानी इसमें दो बातें आपको ध्यान में रखनी है। पहली बात, निराला के काव्य पर शुक्ल जी बंग भाषा की काव्य शैली के प्रभाव को स्वीकार करते हैं, क्योंकि आपको पता होगा एक बहुत लंबा समय उनके जीवन का बंगाल में बीता और यही कारण है, एक स्वाभाविक सी प्रक्रिया है कि जिस परिवेश में कोई भी साहित्यकार, कोई भी विद्वान रहता है, उस परिवेश का प्रभाव वो स्वभावतः ग्रहण करता ही है, जाने या अनजाने में। तो वो प्रभाव शुक्ल जी स्वीकार करते हैं कि बंग भाषा की काव्य शैली का उनके साहित्य में, उनके काव्य में दिखाई देता है। दूसरी बात, किस रूप में दिखाई देता है, उसके लिए शुक्ल जी कहते हैं कि समास में गुम्फित पदवल्लरी, समास, समास में गुप्त, गुम्फित पदवल्लरी का अर्थ क्या है? इसका अर्थ है कि निराला जी के काव्य में सामासिक शब्दों का प्रयोग हुआ है, बड़े-बड़े सामासिक पद यानी शब्द इस्तेमाल हुए हैं। आपको ध्यान होगा कि जब कोई भी शब्द वाक्य में प्रयुक्त होकर वाक्य के अन्य शब्दों के साथ अपना संबंध स्थापित कर लेता है तो वो पद कहलाता है। तो उसी शब्द समूह के लिए यहाँ पर पद शब्द का प्रयोग किया गया है। दूसरी बात, बंग भाषा की काव्य शैली में क्रियापद का लोप अक्सर दिखाई देता है, तो वो प्रभाव भी हमें निराला जी के काव्य में मिलता है। ऐसी मान्यता है, ऐसी विचारधारा है शुक्ल जी। दूसरे बिंदु पर आते हैं, सबसे अधिक विशेषता आपके पद्यों में चरणों की स्वच्छंद विषमता है। दूसरी बात, एक तो बंग भाषा की काव्य शैली का प्रभाव स्वीकार करते हैं शुक्ल जी। दूसरी बात, पद्यों में चरणों की स्वच्छंद विषमता।
चरणों की स्वच्छंद विषमता का अर्थ क्या है? इसका अर्थ है कि उनके पद्य में कोई चरण लंबा होता है, कोई चरण छोटा होता है और कोई चरण मध्यम आकार का होता है। एक से चरण नहीं होते, उनके स्वरूप में भिन्नता होती है। उसी के लिए शुक्ल जी कहते हैं कि उनके पद्यों में चरणों की स्वच्छंद विषमता है। कोई चरण बहुत लंबा, कोई बहुत छोटा, कोई मझौला देखकर ही बहुत से लोग इसे रबर छंद या केंचुआ छंद आदि कहने लगे थे। यानी निराला के द्वारा प्रयुक्त मुक्त छंद को रबर छंद या केचुआ छंद क्यों कहा गया? इसलिए कहा गया, शुक्ल जी इस बात की ओर ध्यान आकर्षित करते हैं, इसका विश्लेषण करते हैं कि क्योंकि उनके पद्य में कोई चरण छोटा होता है, कोई चरण लंबा होता है और कोई चरण मध्यम आकार का होता है, यही कारण है कि उनके मुक्त छंद को रबर छंद या केचुआ छंद कह करके पुकारा गया। अगले बिंदु पर आते हैं। निराला जी की भाषा अधिकतर संस्कृत की तत्सम पदावली से जड़ी हुई होती है। ये हम पहली बात कथन में भी पढ़ चुके कि तत्सम यानी तत्सम शब्दों का प्रयोग निराला जी के काव्य में बहुत अधिक मिलता है, जिसका नमूना हमें राम की शक्ति पूजा में मिलता है। ये बिंदु खास तौर पर आपको ध्यान में रखना है क्योंकि आज हम पढ़ने वाले हैं राम की शक्ति पूजा। तो राम की शक्ति पूजा के विषय में, उसकी भाषा के विषय में एक बात आप अपने हृदय में अच्छी तरह से बिठा लीजिए कि राम की शक्ति पूजा की भाषा में तत्सम शब्दावली का प्रयोग है, यानी संस्कृत निष्ठ सामासिक शब्दों का प्रयोग यहाँ पर किया गया है। जैसा कि हम पहले कह चुके हैं कि इनकी भाषा में व्यवस्था की कमी, व्यवस्था की कमी बताते हैं शुक्ल जी, प्राय रहती है, जिससे अर्थ या भाव अभिव्यक्त करने में कहीं-कहीं वह बहुत ढीली पड़ जाती है। यानी शुक्ल जी का मानना है कि इनकी भाषा में, यानी निराला जी की भाषा में व्यवस्था की कमी है और यही कारण है कि जो भाव अभिव्यक्त किया जा रहा है वो सही तरीके से, सही रूप में, सही अर्थ के साथ पाठक या श्रोता तक नहीं पहुंच पाता। ये मान्यता है आचार्य शुक्ल की। दोस्तों, राम की शक्ति पूजा पर बहुत बार अक्सर ऐसा प्रश्न पूछा जाता है कि राम की शक्ति पूजा के विषय में निम्नलिखित में से असंगत कथन कौन सा है। तो आपको छोटे-छोटे बिंदु राम की शक्ति पूजा के अपने हृदय में बिठा लेने होंगे ताकि आप इस तरह के प्रश्नों के सही जवाब दे सकें। और उनमें से एक बिंदु यह है कि राम की शक्ति पूजा की भाषा संस्कृत निष्ठ तत्सम शब्द प्रधान है। आगे चलते हैं। बच्चन सिंह लिखते हैं अपने इतिहास ग्रंथ में, आर्थिक, गार्हस्थिक, सामाजिक, साहित्यिक युद्ध में पराजित निराला अपनी मनोदशा को बदलने और पराजय के बोझ को फेंकने के लिए एक नए मार्ग का अन्वेषण कर रहे थे। इस पंक्ति का अर्थ यह है कि निराला के यदि व्यक्तिगत जीवन में झांक कर देखा जाए दोस्तों, तो वे आर्थिक दृष्टि से संकट झेलते थे, झेला उन्होंने अपने जी, पूरे जीवन भर। गार्हस्थिक यानी गृहस्थ जीवन के संकट को भी उन्होंने झेला, क्योंकि उनकी पत्नी मनोरमा देवी का निधन बहुत ही, मनोहरा देवी का निधन बहुत ही अल्प समय में हो गया था, विवाह के बहुत कम समय के बाद ही हो गया था। सामाजिक दबाव उन्होंने झेले क्योंकि उनका व्यक्तित्व अलग प्रकार का व्यक्तित्व था, उनका दृष्टिकोण बिल्कुल भिन्न था, तो समाज के दबाव भी उनको झेलने पड़े और इसके अलावा उन्हें साहित्य जगत में भी विरोधों का बहुत अधिक सामना करना पड़ा। एक व्यक्ति, बच्चन सिंह याद दिलाते हैं कि एक व्यक्ति जो अर्थव्यवस्था का संकट झेल रहा है, गृहस्थ जीवन का संकट झेल रहा है, समाज का संकट झेल रहा है और साहित्य के क्षेत्र में विरोध का सामना कर रहा है, और जब वो वहां से हताश और निराश हो जाता है तो अपनी ऊर्जा को जगाने के लिए वो कोई ना कोई मार्ग तलाश करता है और उसी मार्ग का जब निराला जी अन्वेषण कर रहे थे, तलाश कर रहे थे, तो बच्चन सिंह जी कहते हैं कि वास्तविकता तो यह थी कि एक और मन रहा राम का जो न थका। ये पंक्ति राम की शक्ति पूजा की है कि निराला जी भले ही इतनी सारी विषम परिस्थितियों से जूझ जूझ कर पराजित हो गए हों, लेकिन उनकी चेतना, उनकी चेतना जिस तरह से राम की चेतना रावण का पलड़ा युद्ध में भारी होने पर भी परास्त नहीं हुई, हताश नहीं हुई, वो मन निराला का भी हताश नहीं हुआ था। वे नए सिरे से युद्ध करना चाहते थे, यानी वे फिर से अपनी इन विषम परिस्थितियों से जूझना चाहते थे अपनी चेतना के स्तर पर, और इसके लिए उन्हें राम की शक्ति पूजा का ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव मिल गया। ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव का अर्थ है विषय सहसंबद्धता। विषयगत सहसंबद्धता के अर्थ का अर्थ क्या है कि राम की शक्ति पूजा में रावण का पलड़ा भारी देखकर राम के जीवन में जिन जिन प्रकार की विषमताओं और खासतौर से युद्ध के दौरान जो मनस्थिति उनकी थी, निराला को कहीं ना कहीं अपने जीवन की विषमताओं से उसमें तालमेल दिखाई दिया, यानी वे कहीं किसी एक बिंदु पर वे अपने आप को राम की विषमताओं से जुड़ा हुआ पाते हैं और यही कारण है कि उनका व्यक्तित्व राम की शक्ति पूजा के नामक काव्य के रूप में उभर करके सामने आया है। इसी बात की ओर ध्यान दिलाया है इस कथन के माध्यम से बच्चन सिंह ने। आगे चलते हैं। आगे बच्चन सिंह लिखते हैं कि शक्ति पूजा का मूल स्रोत आपको याद रखना है कृत्तिवास का बंगला रामायण है। कृत्तिवास बंग, बंगाल के लेखक हैं जिन्होंने बंगला रामायण लिखी और ये बंगला रामायण कृत्तिवास रामायण के नाम से ही लोकप्रिय है। किंतु बंगला रामायण की कथा में वर्णन की स्थूलता है, यानी बच्चन सिंह राम की शक्ति पूजा और बंगला रामायण का जो शक्ति पूजा का प्रसंग है कृत्तिवास रामायण का, दोनों में तुलना कर रहे हैं। तो वे कहते हैं कि बंगला रामायण में जो शक्ति पूजा का प्रसंग है वो बहुत ही स्थूल है, यानी उसका वर्णन केवल मोटा मोटा वर्णन वहां किया गया है, उसकी बारीकी की ओर पाठक का ध्यान आकर्षित किया ही नहीं गया है, यानी उसका सूक्ष्म चित्रण नहीं है, अर्थ का इकहरापन है। और जो भी पंक्ति वहां प्रस्तुत की गई है शक्ति पूजा के प्रसंग का वर्णन करने के लिए कृत्तिवास रामायण में, वहां वो पंक्ति केवल एक ही अर्थ की बोधक है, लेकिन और बंगाली भावुकता की प्रधानता है। यानी तीन बातें हैं, वर्णन प्रधान है कृत्तिवास रामायण का शक्ति पूजा प्रसंग, दूसरी बात एक ही अर्थ का बोधक है, और तीसरी बात बंगाल के काव्य में जिस प्रकार की भाव प्रवणता, भावुकता देखने को मिलती है वो इस वर्णन में भी देखने को मिलती है। लेकिन इसके विपरीत शक्ति पूजा का ये प्रसंग, राम की शक्ति पूजा का ये प्रसंग राम की शक्ति पूजा काव्य में भी निराला जी के द्वारा अभिव्यक्त किया गया है। और वहां बच्चन सिंह लिखते हैं कि सूक्ष्मता है, यानी वहां वर्णन की स्थूलता है कृत्तिवास रामायण में, यहां बहुत बारीक चित्रण किया गया है। और यही कारण है कि सूक्ष्मता के अनेक स्तरों पर विचरण करने वाली अर्थ योजना है, यानी एक ही पंक्ति अनेक संदर्भ, भिन्न भिन्न संदर्भों में अनेक अर्थों की बोधक बनकर हमारे सामने आती है, जो छायावादी काव्य की एक बहुत ही महत्वपूर्ण विशेषता है। हिंदी प्रदेश का संचय और हमारा हिंदी प्रदेश का जो संस्कार है, जो हमारी परंपरा है, उसे पूंजीभूत रूप में, उसे सामूहिक रूप में, संगठित रूप में अभिव्यक्त करती है शक्ति पूजा, और उसमें पौरुष है, यानी ओज का स्वर है। बंगला रामायण जितना बहिर्मुखी है, राम की शक्ति पूजा उतनी ही अंतर्मुखी है, क्योंकि वो राम के अंतर्मन को उद्घाटित करती है। बाह्य परिवेश के माध्यम से भी वहां राम का अंतर्मन ही उद्घाटित हुआ है। आगे चलें, शक्ति पूजा के प्रसंग है। अब वे अपने इतिहास में शक्ति पूजा के महत्वपूर्ण प्रसंगों की चर्चा करते हैं। पहला राम की पराजय, दूसरा राम की चिंता, तीसरा अंतर्द्वंद, हनुमान का ऊर्ध्वगमन यानी आकाश में ऊपर जाना, जिसके विषय में हम बाद में चर्चा करने वाले हैं, विभीषण की मंत्रणा यानी सलाह, जाम्बवान की सलाह और राम का आराधना करने का संकल्प यानी शक्ति पूजा करने का संकल्प, पद्महरण यानी कमल के पुष्प को लेकर जाना, देवी की स्तुति और वरदान की प्राप्ति यानी विजय प्राप्ति का वरदान प्राप्त करना शक्ति से। इन प्रसंगों के वर्णन की एक सूत्रता और उदात्तता, क्या विशेषता है वर्णन की एक सूत्रता और उदात्तता इस तरह की गई है मानो एक विशाल शिलाखंड को तराश कर एक उदात्त भव्य और कलात्मक मूर्ति निर्मित की गई हो। ये कथन है। इस पंक्ति को कंठस्थ कर लेंगे। प्रश्न इससे संबंधित पूछा जा सकता है कि राम की शक्ति पूजा के विषय में यह कथन किसका है, तो आपको ये जानकारी होनी चाहिए। आगे चलें। अब बात आती है डॉक्टर नगेंद्र के इतिहास ग्रंथ में राम की शक्ति पूजा के विषय में क्या कहा गया है। तो देखिए, डॉक्टर नगेंद्र के इतिहास में कहा गया है कि राम की शक्ति पूजा निराला की ही नहीं, संपूर्ण छायावादी काव्य की एक उत्कृष्ट उपलब्धि है। इसमें कवि ने एक ऐतिहासिक प्रसंग के द्वारा धर्म और अधर्म के शाश्वत संघर्ष का चित्रण किया है। एक बिंदु जो राम की शक्ति पूजा में आपको पता होना चाहिए वो ये है कि धर्म और अधर्म शाश्वत संघर्ष का चित्रण यहाँ शक्ति पूजा के माध्यम से किया गया है। राम धर्म के प्रतीक हैं और रावण अधर्म का प्रतीक है। राम की शक्ति पूजा के विषय में एक बात जो आपको ध्यान में रखनी है वो ये कि इस कविता में अधर्म का चित्रण एक प्रचंड शक्ति के रूप में किया गया है, जिसके सामने एक बार तो राम का साहस भी कुंठित होने लगता है। यानी इतनी प्रचंड शक्ति के रूप में अधर्म का चित्रण राम की शक्ति पूजा में किया गया है कि एक बार राम भी रावण की शक्ति को इतने प्रचंड रूप में देख करके हताश और निराश हो जाते हैं। आगे डॉक्टर नगेंद्र के इतिहास में कहा गया है कि यह स्थिति एक और तो कवि के व्यक्तिगत जीवन के भयानक संघर्ष से संबद्ध हो जाती है और दूसरी ओर युगीन यथार्थ की विकरालता को भी व्यंजित करती है। यानी जो बात ये कही गई कि अर्थ का इकहरापन कृत्तिवास रामायण में है, लेकिन यहाँ शक्ति पूजा में जो बच्चन सिंह जी ने कहा कि अर्थ के अनेक स्तरों पर अभिव्यक्ति की गई है, तो वही बिंदु यहाँ पर डॉक्टर नगेंद्र के इतिहास में भिन्न प्रकार से प्रस्तुत किया गया है कि ये जो पंक्तियाँ हैं राम की शक्ति पूजा की, वो न केवल कवि के व्यक्तिगत जीवन की संकेतक बनती हैं, बल्कि युगीन यथार्थ की भी संकेतक बनती है, क्योंकि 1936 में रचित है राम की शक्ति पूजा और 1936 का वर्ष बहुत ही महत्वपूर्ण वर्ष है, क्योंकि प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हो चुका है और उसके जो बाद के परिणाम हैं उनको सारा विश्व झेल रहा है। और दूसरी ओर भारत में 1931 में भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी दी जा चुकी है, तो उसके कारण एक निराशा और हताशा का भाव भारत के जन समुदाय में व्याप्त है। दूसरी ओर विश्व के स्तर पर देखा जाए तो द्वितीय महायुद्ध की पृष्ठभूमि तैयार हो रही है, यानी चारों ओर परिवेश में विषमता, हताशा और निराशा विद्यमान है। तो डॉक्टर नगेंद्र के इतिहास में इस बात की ओर संकेत किया गया है कि ये राम की शक्ति पूजा का, राम की निराशा और हताशा का जो प्रश्न है वो कवि के व्यक्तिगत जीवन को अभिव्यक्त करता है, उनकी व्यक्तिगत हताशा और निराशा को अभिव्यक्त करता है, बल्कि उस युग के विश्व के स्तर पर उस युग अर्थ की ओर भी संकेत करता है। और यही है अर्थ एक पंक्ति के द्वारा अनेक अर्थों की, अनेक स्तरों की व्यंजना करने की क्षमता, जो राम की शक्ति पूजा की एक बहुत ही महत्वपूर्ण विशेषता है। अंत में राम की शक्ति, राम शक्ति की मौलिक कल्पना करते हैं। मौलिक कल्पना का अर्थ क्या है? देखिए, आराधना की जब भी बात आती है तो एक परंपरागत भगवान की पूजा करने का एक स्वरूप है हमारी संस्कृति में, उसी का पालन किया जाता है। लेकिन निराला का व्यक्तित्व क्योंकि नित्य नए दृष्टिकोण प्रस्तुत करने वाला था, यही कारण है कि वो यहाँ शक्ति की मौलिक कल्पना की बात करते हैं। मौलिक कल्पना के द्वारा कवि क्या संकेत करते हैं कि परंपराओं को उतना ही स्वीकार करना चाहिए जितनी वे हमारी प्रगति में सहायक हों।
परंपरा का जो स्वरूप हमारी प्रगति में बाधक बने, उसमें संशोधन समय समय पर करना अनिवार्य है और यही कारण है कि वो शक्ति की मौलिक कल्पना के द्वारा इस बात की ओर संकेत करते हैं और राम उसकी आराधना करते हैं और अधर्म के विनाश के लिए सक्षम होते हैं। राम बिल्कुल मौलिक साधना करते हैं, शक्ति की मौलिक कल्पना करते हैं और शक्ति की आराधना करते हैं और अधर्म के विनाश में उन्हें सफलता मिलती है, यानी रावण को पराजित करने में वे सफल होते हैं। शक्ति की उपासना में एक ओर तो परंपरागत सत्य की स्वीकृति का संकेत निहित है और दूसरी ओर मौलिक कल्पना इस बात पर बल देती है कि प्राचीन सांस्कृतिक आदर्शों का, प्राचीन सांस्कृतिक आदर्शों का युगानुरूप संशोधन अनिवार्य है। इस बात की ओर भी आप ध्यान देंगे। आगे चलते हैं। अब बात आती है एक बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु जिसकी चर्चा मैंने अभी की कि 1936 में राम की शक्ति पूजा की रचना की गई और उन्नीस सौ उनतालीस में अनामिका द्वितीय जो कविता संग्रह प्रकाशित हुआ निराला जी का, उसमें इसका संकलन किया गया। ये बिंदु भी आपको ध्यान में रखना है कि राम की शक्ति पूजा का रचना का वर्ष है 1936 और उन्नीस सौ उनतालीस में वो अनामिका द्वितीय नामक काव्य संग्रह में संकलित की गई। और एक और बिंदु यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, 1936 में राम की शक्ति पूजा भारत नामक एक दैनिक पत्र में प्रकाशित हुई। इस तरह का प्रश्न प्रश्न भी कई बार पूछा जाता है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है कि 1936 ही उस प्रकाशन वर्ष भी है, 1936 ही रचना वर्ष है, लेकिन संकलन वर्ष अनामिका में वो है उन्नीस सौ उनतालीस। इस अंतर को आप याद रखेंगे। राम के मानव रूप का चित्रण किया गया है। तीसरा बिंदु जो आपको राम की शक्ति पूजा के विषय में कंठस्थ करना है, पहली, पहला बिंदु हो गया भाषा की तत्समता, दूसरा बिंदु हो गया राम के मानवीय रूप का चित्रण, तीसरा बिंदु हो गया अनेक अर्थों की अभिव्यक्ति, समकालीन यथार्थ की अभिव्यक्ति। ये बात तीन बिंदु आपको कंठस्थ कर लेने हैं। समकालीन यथार्थ परिवेश की सांकेतिक अभिव्यक्ति है, इसकी चर्चा हम कर चुके हैं। राम के द्वारा रावण पर विजय प्राप्ति के उद्देश्य से शक्ति पूजा करने के प्रसंग पर आधारित ये एक लंबी कविता है। राम की शक्ति पूजा का शिल्पगत स्वरूप क्या है, कुछ विद्वान इसमें प्रबंधात्मकता की भी चर्चा करते हैं, लेकिन सामान्यतः ये निराला की एक लंबी कविता के रूप में स्वीकार की जाती है। तो शिल्प की दृष्टि से ये एक लंबी कविता है। ये चौथा बिंदु है जो आपको ध्यान में रखना है। आगे चलें। अब यद्यपि ये एक लंबी कविता है, लेकिन इसमें मूलतः पांच, इस कविता के पांच चरण हैं। पांच चरणों का मतलब विभाजन नहीं किया गया है कविता का। कविता में कोई अनुच्छेद नहीं है, कोई परिच्छेद नहीं है।
इस बात का अर्थ ये है कि विषयांतर होता है एक बिंदु से जब दूसरे बिंदु की ओर मुड़ती है कविता, दूसरी भावभूमि में प्रवेश करती है कविता, तो विद्वानों के द्वारा उन्हें पाँच चरणों में इस कविता को विभक्त किया गया है। प्रारंभ होता है इसका रवि हुआ अस्त, ये पंक्ति आप ध्यान में रखेंगे। पहला चरण है जहाँ सूर्यास्त का वर्णन होते ही ये संकेत भी किया गया है कि राम, राम और रावण का युद्ध आज के दिन का अब समाप्त हो गया है और सभी अपने अपने शिविर की ओर जाने लगे हैं। तो दूसरा चरण, जब युद्ध समाप्त हो जाता है, युद्ध का वर्णन समाप्त कर लेते हैं निराला, तो वे दूसरे चरण में प्रवेश करते हैं और लौटे युगदल, दोनों जो युद्ध के दल हैं, योद्धाओं के समूह हैं, यानी दोनों पक्षों की जो सेनाएँ हैं वे लौटती हैं। वहाँ से दूसरा बिंदु, दूसरा चरण शुरू होता है, जहाँ पर रावण की क्या मनःस्थिति है, उसकी सेना की क्या मनःस्थिति है कि वो हर्षोल्लास से चीखती चिल्लाती आ रही है। क्यों? क्योंकि उसका पलड़ा युद्ध में भारी रहा है। लेकिन दूसरी ओर राम का पलड़ा, राम की सेना का पलड़ा क्योंकि बहुत कमजोर रहा है, ऐसी स्थिति में उस सेना में हताशा है, निराशा है। और यहीं से दूसरा बिंदु शुरू होता है जहाँ से राम के अवसादग्रस्तता, राम की हताशा और निराशा की ओर बढ़ती है कविता। तीसरा है, है अमानिशा उगलता गगन घन अंधकार। यहाँ से तीसरा चरण कविता का शुरू होता है, जहाँ प्रकृति के माध्यम से निराला राम के मन की अभिव्यक्ति, उनकी मनोदशा की अभिव्यक्ति करते हैं और उनके पूरे स्वरूप को, पूरी अंतर वेदना को अभिव्यक्त कर देते हैं, मानव पाठक के सामने जीवंत कर देते हैं। तीसरी बात, जब संकट बहुत है क्योंकि अधर्म का साथ दे रहा है रावण और रावण का पलड़ा युद्ध में भारी है, तो इससे बड़ी दुरूह स्थिति एक सन्मार्गी व्यक्ति के लिए कुछ हो ही नहीं सकती। तो आवश्यकता किस बात की है? आवश्यकता इस बात की है कि उस मार्ग की तलाश की जाए जहाँ से ये अधर्म का पलड़ा जो है वो कमजोर पड़े और धर्म की स्थापना हो सके। तो जैसे ही वो राह मिलती है, कविता का चौथा चरण शुरू होता है। जामवान के प्रस्ताव से खिल गई सभा, यानी सभा में आनंद और उत्साह की लहर दौड़ गई। यहाँ से चौथा चरण शुरू होता है और पांचवां चरण, हताशा और निराशा की रात्रि बीत गई और राम शक्ति की उपासना की ओर सन्नद्ध होते हैं, तत्पर होते हैं। यहाँ से पांचवां चरण शुरू होता है और शक्ति की उपासना के फलस्वरूप ही वे शक्ति से विजयश्री का आशीर्वाद प्राप्त करते हैं, वरदान प्राप्त करते हैं। तो इस प्रकार इन पाँच चरणों में पूरी की पूरी राम की शक्ति पूजा को विभक्त किया गया है विद्वानों के द्वारा। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है कि इस कविता में कितने चरण हैं। तो इस कविता में पाँच चरण हैं। आगे चलते हैं। अब राम की शक्ति पूजा के कथानक के प्रमुख बिंदुओं की चर्चा कर लेते हैं ताकि आपको इस काव्य की पूरी की पूरी कथा, कथा वस्तु अच्छी तरह से समझ में आ जाए। तो सबसे पहली बात यह है दोस्तों कि पहला बिंदु है राम और रा, रा, राम रावण युद्ध और युद्ध में रावण के पक्ष की प्रबलता की ओर चित्रण किया गया है, संकेत किया गया है। यानी जहां से राम की शक्ति पूजा काव्य शुरू होता है वहां पर राम और रावण के युद्ध का चित्रण किया गया है और उस युद्ध में रावण का पलड़ा भारी रहा है, जिसकी चर्चा मैंने अभी की, उसका चित्रण निराला जी करते हैं। पहली बात ये आपको ध्यान में रखनी है, यानी युद्ध राम और रावण के युद्ध से शक्ति पूजा का प्रारंभ होता है। दूसरा बिंदु आता है कि सूर्यास्त हो चुका है और पुराने समय में दोस्तों आपको याद होना चाहिए कि ऐसा होता था कि रात्रि के समय युद्ध नहीं किए जाते थे। युद्ध करने का भी एक अनुशासन होता था। सूर्योदय के साथ युद्ध प्रारंभ होता था और सूर्यास्त होते ही युद्ध विराम की घोषणा हो जाती थी और सभी शांत भाव से कोई बिना किसी छल कपट के अपने अपने शिविरों में लौट जाते थे और रात भर के विश्राम के बाद अगले दिन सूर्योदय के बाद पुनः दोनों सेनाएं आमने सामने युद्ध के लिए तत्पर हुआ करती थी। तो जैसे ही सूर्यास्त होता है युद्ध विराम हो जाता है और राम सेना सहित अपने शिविर में लौटते हैं। उनकी मनःस्थिति बहुत विचलित है, वे हताश हैं, निराश हैं और उन्हें चारों ओर अंधकार ही अंधकार दिखाई दे रहा है। इस तरह की मनःस्थिति का चित्रण यहाँ पर किया गया है। तीसरा बिंदु है कि संशयग्रस्त विकल मन राम। राम का मन संशय से ग्रस्त है कि, कि क्या वे अपने इस उद्देश्य में खरे उतरेंगे, क्या वे अधर्म का नाश कर पृथ्वी पर धर्म की स्थापना करने में सफल होंगे, क्या वे अपनी प्रिया जानकी का उद्धार कर पाएंगे। बहुत सारे द्वंद्व उनके मन में है और उनका मन व्याकुल है और उस संशयग्रस्तता और व्याकुलता का चित्रण यहाँ निराला जी ने किया है। चौथा बिंदु है, जब व्याकुल है राम तो धीरे-धीरे उनके मन में, जब बहुत हताशा और निराशा के अंधकार में उनका मन डूब चुका है, तब उनके मन में स्मृति आती है सीता जी की। वे सीता जी का स्मरण आ-, आता है और वे अचानक विश्व विजय की भावना से भर उठते हैं। यानी उनकी चेतना सीता जी के स्मरण से मानो सोई हुई चेतना जागृत हो उठती है और उनके मन में विश्व की विजय करने की भावना का उदय होता है। यानी उनमें पौरुष का संचार होता है, आत्मविश्वास का संचार होता है, आशा का संचार होता है। इसके बाद लेकिन दूसरे ही क्षण उन्हें याद आता है आज के युद्ध का वर्णन, पूरा दृश्य उनके समय सा, सामने साकार हो जाता है और वो उन्हें याद आता है कि जिस समय वे रावण से युद्ध कर रहे थे उनके वे बाण विश्व की विजय की सामर्थ्य रखते थे, लेकिन क्योंकि रावण के पक्ष में शक्ति थी इसलिए वे बाण उनके निष्फल हो रहे थे। तो शक्ति के रावण के पक्ष में होने के कारण वे चिंतित हो जाते हैं और पुनः उनका मन निराशा और हताशा से भर उठता है। तो ऐसी स्थिति में वे अपने आप को असहाय महसूस करने लगते हैं कि आखिर मैं कौन सा मार्ग अपनाऊं जिससे कि मैं अपने लक्ष्य यानी अधर्म का नाश करके धर्म की पृथ्वी पर स्थापना करने में सफलता प्राप्त करूं।
और जब उन्हें कोई मार्ग दिखाई नहीं देता और वे असहाय होते हैं तो उनके नेत्रों से दो अश्रु बिंदु उनके चरणों पर गिर जाते हैं दोस्तों। और वो चरण बिंदु, वो जो चरणों पर गिरे हुए आंसुओं की दो बूंदे हैं, वो हनुमान जी क्योंकि हमेशा उनके चरणों में मौजूद रहते हैं, तो वे उन्हें एक बार तो ऐसा लगता है कि मानो वे चरण क्योंकि श्याम वर्ण के हैं श्री राम और श्याम वर्ण की ही है, ही है शक्ति, तो उन्हें लगता है कि मानो ये राम के चरण नहीं है, ये श्याम वर्ण के श्यामा के यानी शक्ति के चरण हैं और उसमें दो हीरे चमक रहे हैं। लेकिन दूसरे ही क्षण उन्हें बोध होता है कि वे श्री राम के चरणों में बैठे हैं और ये हीरक नहीं है, हीरे नहीं है, बल्कि ये श्री राम के यानी उनके आराध्य के, उनके स्वामी के आँसू हैं। और यही सोचते ही ये विचार तुरंत जैसे ही उनके मन में कौंधता है, उनके अंदर शक्ति का सागर उद्वेलित होने लगता है। वे क्रोध में भर जाते हैं कि ऐसी विषम परिस्थिति कैसे इस सृष्टि में उत्पन्न हो गई कि उनके स्वामी के नेत्रों से दो आंसुओं की बूंदें टपक पड़ी। और वे क्या करते हैं, राम के अश्रु देखकर क्रुद्ध हनुमान आकाश को निगलने के लिए ऊर्ध्वगमन कर लेते हैं, यानी तेजी से आकाश में चले जाते हैं और उनका पूरा संकल्प है कि क्रोध में भरे हुए हैं और सारे के सारे विस्तृत आकाश को निगलने के लिए तत्पर हैं। शिव का शक्ति को नियंत्रित एवं प्रबोधित करना। दूसरी ओर शक्ति भी हनुमान को क्रोधाविष्ट देखकर उन्हें और वो भी अपने क्रोध में आ जाती हैं और अपने तेज का प्रसार करने लगती हैं। शिव जी ये दृश्य देख करके विचलित हो जाते हैं क्योंकि वे जानते हैं कि हनुमान जी की शक्ति के समक्ष शक्ति टिक नहीं पाएँगी। तो ऐसी स्थिति में वे शक्ति को अपने तेज को रोकने के लिए प्रेरणा देते हैं और कहते हैं कि ये क्रुद्ध वानर जिसको तुम समझ रही हो ये साधारण वानर नहीं है देवी, बल्कि ये वो वानर है जो कभी, जिसने सदैव ब्रह्मचर्य का पालन किया है, जो कभी श्रृंगारिकता की ओर गया ही नहीं, मुड़ा ही नहीं, उन्मुख ही नहीं हुआ। तो यदि तुमने इससे संघर्ष किया तो निश्चित रूप से तुम्हें बहुत बड़ी हार का सामना करना पड़ेगा। तो आवश्यकता इस बात की है कि तुम उससे संघर्ष करने के स्थान पर उसे प्रबोधित करो, उसे समझाओ। आगे चलते हैं। तब शक्ति उन्हें संबोधित करती है, प्रबोधित करती है हनुमान जी को। और किस तरह से प्रबोधित किया जाए, शक्ति उस समय माता अंजना यानी हनुमान जी की माता का नाम अंजना है, तो अंजना का रूप धारण कर आकाश में उदित होती हैं और हनुमान जी को का क्रोध शांत करती हैं। उसके बाद दूसरी ओर जब हनुमान जी वापस आकर श्री राम के चरणों में विराजमान हो जाते हैं, लेकिन श्री राम का अवसाद और उनका पराजय का भाव, उनकी हताशा और निराशा समाप्त होने का नाम ही नहीं ले रही। तो ऐसी स्थिति में विभीषण उनको, उनकी चेतना को जागृत करने की का प्रयास करते हैं, उनमें आशा का संचार करने की कोशिश करते हैं और वो उन्हें तरह-तरह से प्रेरित करते हैं कि ये समय ऐसा है जबकि हम उस बिंदु पर पहुँच चुके हैं कि हमारी विजय निश्चित है इस युद्ध में। तो ऐसी स्थिति में आपका इस युद्ध से मुँह मोड़ लेना, इस तरह से हताश और निराश होना उचित नहीं है। जाम्बवान दूसरी ओर जैसे ही विभीषण की प्रेरणा समाप्त होती है, लेकिन राम का उनके कथन पर का राम पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, तब जाम्बवान उनसे कहते हैं कि यदि आपको इस बात का भय है प्रभु कि शक्ति रावण के पक्ष में है, तो शक्ति को रावण ने आराधना के द्वारा आमंत्रित किया है अपने पक्ष में युद्ध करने के लिए, तो आपको भी अब शक्ति की आराधना कर उसे अपने पक्ष में करना होगा। यदि उसने साधारण आराधना की है तो आप उससे दुगनी दृढ़ता के साथ शक्ति की उपासना कीजिए। इस पंक्ति को दोस्तों कंठस्थ कर लेंगे। इस पर आधारित प्रश्न परीक्षाओं में बार-बार पूछे जाते हैं कि ये कथन किसका है। तो कथन इस प्रकार है, आराधन का दृढ़ आराधन से दो उत्तर, और ये कथन जाम्बवान का है। तो ये प्रस्ताव रखा जाता है। आगे चलते हैं। राम सहित सारी सभा इस प्रस्ताव के प्रति सकारात्मक होती है, यानी सभी को ये प्रस्ताव बहुत अच्छा लगता है। हम पढ़ चुके थे कि एक चरण में जब वहाँ से शुरुआत होती है कविता के एक चौथे चरण में, खिल गई सभा, और खिल गई सभा में जो बात है खिलने की, वो इस प्रस्ताव की स्वीकृति का खिलना है, उसकी, उसके प्रति सकारात्मकता का भाव है। अब शक्ति पूजना, पूजा किस तरीके से करनी है श्री राम को, वे शक्ति की क्योंकि मौलिक कल्पना करते हैं तो वे निश्चय करते हैं कि वे प्रतिदिन शक्ति की आराधना करेंगे, और वे तुरंत हनुमान जी को देवी दह नामक एक सरोवर है वहाँ से 108 इंदीवर लाने की आज्ञा देते हैं। इंदीवर नील कमल को कहा जाता है दोस्तों। इंदीवर शब्द का प्रयोग वहाँ शक्ति पूजा में हुआ है। तो ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि इंदीवर का क्या अर्थ है, तो आपको ध्यान रखना है इंदीवर का अर्थ होता है नीलकमल। तो श्री राम हनुमान जी को आदेश देते हैं कि वे देवी दह जाएँ। कहाँ से मंगवाते हैं नीलकमल, ये भी आपको याद रखना है। देवी दह जाएँ और 108 नीलकमल लेकर आए, क्योंकि वे एक-एक जप के साथ एक-एक नीलकमल अर्पित करेंगे माँ के चरणों में, ऐसी वे मौलिक कल्पना माँ की करते हैं। और द्वारा राम का शक्ति उपासना का संकल्प लेते हैं। राम की चेतना जब वो आराधना शुरू हो जाती है तो धीरे-धीरे राम की चेतना ऊर्ध्व गमन करने लगती है, यानी मूलाधार चक्र से सहस्रार चक्र की ओर तेजी से बढ़ने लगती है। लेकिन जब 108वां कमल अर्पित करने की बारी आती है, समय आता है, तो शक्ति राम की परीक्षा लेने के उद्देश्य से जो आखिरी नील कमल है, जो अंतिम 108वां इंदीवर है, उसे चुरा कर ले जाती है।
राम जब हाथ बढ़ाते हैं, नेत्र बंद हैं, ऊर्ध्वगमन चेतना का हो गया है, ध्यान की बिल्कुल अंतिम अवस्था में वो पहुँच चुके हैं, ऐसी स्थिति में जब वे हाथ से उस स्थान से एक सौ आठवां नील कमल अर्पित करने के लिए हाथ को आगे बढ़ाते हैं और स्थान खाली होता है, तो एकदम से उनका ध्यान भंग होता है और उनकी जो ऊर्ध्वगमन की हुई चेतना थी वो धीरे धीरे नीचे आती है। राम नेत्र खोलते हैं और उस स्थान को खाली देखकर राम की व्याकुलता बढ़ जाती है और व्याकुल होकर वो सोचने लगते हैं कि यदि मैं इस वक्त इस पड़ाव पर उठकर 108वां एक और नीलकमल लाने के लिए उठूँगा तो मेरा जो ये आराधना है ये भंग हो जाएगी, क्योंकि किसी भी पूजा कार्य में से बीच में से उठना उस पूजा कार्य की अपूर्णता की ओर संकेत करता है, तो वे उठना नहीं चाहते, तो उनका मन बहुत बेचैन हो जाता है। अचानक उनकी चेतना जागृत होती है और उन्हें ध्यान आता है कि बचपन में उनकी माता उन्हें राजीव नयन कहकर पुकारा करती थी, यानी कमल के समान नेत्रों वाले। तो उनके मन में आशा का संचार होता है, कहते हैं अभी तो कोई बात नहीं, मुझे तो एक ही नीलकमल की आवश्यकता है, लेकिन मेरे पास तो दो नीलकमल यानी दो आँखें हैं, तो मैं हे माँ अब अपना एक नीलकमल अपना नेत्र देकर ये आखिरी चरण पूरा करता हूँ। इस संकल्प के साथ वो शस्त्र उठाते हैं और अपना नेत्र माँ को अर्पित करने के लिए तत्पर होते हैं। उसी समय शक्ति अवतरित होती है, क्योंकि ऐसा शक्ति के द्वारा केवल राम की परीक्षा लेने के उद्देश्य से किया गया था, और वे अवतरित होती हैं, उनका पूरा विशाल भास्वर आकृति उनकी श्री राम देखते हैं और अभिभूत हो जाते हैं और शक्ति अवतरित होकर उन्हें विजय प्राप्ति का वरदान देती हैं। होगी जय होगी जय हे पुरुषोत्तम नवीन, शक्ति के द्वारा कहा जाता है कि हे पुरुषोत्तम नवीन, नवयुग के पुरुषोत्तम, तुम्हारी इस युद्ध में सद अवश्य सफलता होगी, विजय प्राप्त होगी, विजयश्री तुम्हारा वर्ण करेगी। इस प्रकार का आशीर्वाद शक्ति उन्हें देती है। और कह महाशक्ति राम के वदन में हुई लीन, ये पंक्तियाँ भी दोस्तों कंठस्थ कर लेंगे, ये राम की शक्ति पूजा की अंतिम पंक्तियाँ हैं। इस तरह का प्रश्न भी पूछा जाता है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि अंतिम पंक्तियाँ हैं। होगी जय होगी जय हे पुरुषोत्तम नवीन, कह महाशक्ति राम के वदन में हुई लीन। तो ये अंतिम पंक्तियाँ और इन पंक्तियों के साथ ही राम की शक्ति पूजा समाप्त हो जाती है। आगे चलते हैं। अब बात आती है कुछ एक राम की शक्ति पूजा के उन चयनित प्रसंग, प्रसंगों की चर्चा कर लें, उनको अच्छी तरह से समझ लें ताकि उन पर आधारित प्रश्नों के भी हम सही जवाब परीक्षा में दे सकें। तो जो शुरुआत की पंक्ति है, सबसे पहला अंश है रवि हुआ अस्त। यहाँ से ये प्रारंभिक पंक्ति है राम की शक्ति पूजा की, इस पंक्ति को कंठस्थ कर लेंगे। रवि हुआ अस्त, ज्योति के पत्र पर लिखा गया अमर, राम रावण का अपराजेय समर। ये पहली पंक्ति है, इसे कंठस्थ कर लेंगे। यहाँ पर सूर्यास्त हो चुका है, उस स्थिति का वर्णन किया जा रहा है और सूर्यास्त होते ही राम और रावण का जो वर्ण, जो युद्ध है वो अनिर्णीत अवस्था में समाप्त हो जाता है।
अब यहाँ रवि हुआ अस्त, सूर्यास्त हो चुका है। ज्योति के पत्र पर लिखा गया, ज्योति के पत्र, ज्योति किसका संकेतक है? सूर्य का। और सूर्य किस, किसका संकेतक है? समय का। यानी इस अमर युद्ध का साक्षी कौन रहा? समय रहा। समय के पत्र पर ये स्वर्ण के अक्षरों में लिखा गया। किसको क्या लिखा गया? राम और रावण के आज के युद्ध का वर्णन, यानी समय इस युद्ध का साक्षी रहा। रह गया राम रावण का अपराजेय समर, और यह राम और रावण का आज का जो युद्ध है वो अपराजेय रहा, यानी इसमें किसी की भी पराजय नहीं हुई और किसी की भी जय नहीं हुई। समर युद्ध होता है, ये आप सभी जानते हैं। आज का तीक्ष्ण शर विधृत क्षिप्र कर वेग प्रखर शतशैल संवरणशील नील नभ गर्जित स्वर। बहुत ध्यान से समझ लेंगे। देखिए उदाहरण आपके सामने है, सामासिक शब्दों का, तत्सम प्रधान शब्दों का किस प्रकार से यहाँ प्रयोग किया गया है। तो कवि कहते हैं कि आज का तीक्ष्ण, आज के युद्ध में क्या हुआ? आज के युद्ध में दोनों ही पक्षों के द्वारा क्षिप्र कर, तीव्र गति से कर यानी हाथों का संचालन, दोनों ही पक्ष के सैनिकों के द्वारा तीव्र गति से हाथों का संचालन करते हुए तीखे शर यानी बाण को प्रत्यंचा पर धारण कर प्रखर वेग के साथ, तेज गति के साथ एक दूसरे पर प्रहार किया गया बाणों का। यहाँ ये कहा जा रहा है शतशैल, और ये बाण कैसे थे उसके लिए ये शब्द इस्तेमाल किया गया है। बाण कैसे थे ये? शतशैल संवरणशील, शैल का अर्थ होता है बर्छी या भाला, और शैल पर अगर इस शब्द पर दो मात्राएं होती तो इसका अर्थ होता पर्वत, ये भी आप ध्यान में रख लेंगे। तो शत शैल, शत का अर्थ होता है सौ, कि ये इतने प्रभावशाली, इतने शक्तिशाली बाण थे जिनमें सैकड़ों भालों के वेग को संवरणशील यानी रोकने की क्षमता थी, रोकने की क्षमता से युक्त। यानी शतशैल संवरणशील किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? भालों की, बाणों की क्षमता के लिए प्रयुक्त हुआ है, ये ध्यान देंगे। और जब वेग से इतने शक्तिशाली बाण एक पक्ष से दूसरे पक्ष की ओर जाते थे तो पूरा का पूरा नीला आकाश उनकी गूंज से गुंजायमान हो उठता था, यानी बाणों, बाणों के आने जाने की जो गूंज थी उससे पूरा का पूरा आकाश गूंज रहा था। नील नभ गर्जित स्वर, स्वर कौन सा है? बाणों के आन तीव्र गति से आने जाने की जो आवाज है, जो ध्वनि है, उसके लिए स्वर शब्द। और कहां गूंज रहा था? पूरा आकाश गूंजायमान हो रहा था।
प्रतिपल पर व्यूह भेद कौशल समूह, राक्षस विरुद्ध प्रत्यूह क्रुद्ध कपि विषम हूह। और प्रत्येक सेना अपने अपने पक्ष को प्रभावशाली बनाने के लिए, युद्ध में अपने पलड़े को भारी रखने के लिए हर क्षण अपनी व्यूह रचना को बदलकर अपने कौशल का परिचय दे रही थी, ताकि शत्रु पक्ष आसानी से उनकी सेना के बीच घुसकर उनको चोट न पहुंचा सके, उनका वध न कर सके। राक्षस विरुद्ध प्रत्यूह क्रुद्ध कपि विषम हु। और श्री राम की जो वानरों की सेना थी वो पूरी भयंकर हूह यानी चीत्कार के साथ, बंदरों की जो आवाज होती है हूह वाली, उस स्वर की ओर हूह के द्वारा संकेत किया है निराला जी ने। तो कप वानर सेना बहुत ही भयंकर चीत्कार के साथ हुंकार की गंज गर्जना करती हुई राक्षसों की सेना के विरुद्ध प्रत्युह यानी बाधाएं, क्रोधित होकर बाधाएं उत्पन्न कर रही थी, यानी एक प्रकार की दीवार सी खड़ी कर रही थी, जिसके कारण रावण की सेना यानी राक्षसों की सेना आगे बढ़ ही नहीं पा रही थी। विच्छुरित वन्य राजीव नयन हत लक्ष्य बाण, लोहित लोचन रावण मदमोचन महियान। बहुत ध्यान से समझेंगे इन पंक्तियों को। दूसरी ओर श्री राम की स्थिति क्या थी? श्री राम क्योंकि राजीव नयन है, कमल के समान कोमल नेत्रों वाले हैं, सुंदर नेत्रों वाले हैं, जब वे कोई भी बाण संधान करते थे, निशाना लगाते थे रावण की सेना पर या रावण पर, तो वो बाण, जबकि इतने शक्तिशाली बाण थे वो जिनमें विश्व को जीतने की संभावनाएं थी, सामर्थ्य थी, उसके बाद भी वो बाण अपने लक्ष्य से हट जाते थे, यानी लक्ष्य पर भेदने में सफल नहीं होते थे। तो ये देख करके अपने शक्तिशाली बाणों को लक्ष्य से भिन्न पृथक होकर निशाना, गलत निशाने पर लगते हुए देखकर राजीव नयन, राजीव यानी कमल के समान सुंदर नेत्रों वाले श्री राम के नेत्रों से विच्छुरित वन्नी, वन्नी अग्नि यानी चिनगारियां, क्रोध के कारण चिनगारियां निकल रही थी, विच्छुरित यानी निकल रही थी। यहां पर दोस्तों राजीव नयन में रूपक अलंकार है और विच्छुरित वन्नी मतलब एक कमल के समान कोमल नेत्रों से अग्नि निकलना, दो विरोधी स्थितियां हैं, तो यहां विरोधाभास अलंकार भी है। लोहित लोचन रावण मदमोचन मनीमान। और रावण कैसा था? रावण था लोहित लोचन, उसके अहंकार के कारण उसके नेत्र जो हैं वो लोहित यानी लाल रंग के थे। और श्री राम कैसे थे? लोहित लोचन वाले रावण के मद यानी अहंकार का मोचन का अर्थ होता है मुक्ति, लेकिन यहां पर मुक्ति के अर्थ में न लेकर लेंगे अहंकार का नाश करने वाले। जब अहंकार का नाश करने वाले लाल नेत्रों वाले रावण के अहंकार का नाश करने में सामर्थ्यवान श्री राम महियान का अर्थ है जब आगे बढ़ते थे बढ़ते थे और पूरे कौशल के साथ उसकी सेना का सामना करते थे। लेकिन जब पूर्व प्रसंग से ये पंक्तियाँ भी जुड़ जाएँगी कि जब वे अपने बाणों को निशाने पर न लगकर हटकर जाते हुए देखते थे, निशाने से अलग जाते हुए देखते थे, तो उनका क्रोध और अधिक बढ़ जाता था। एक अर्थ ये है, लेकिन कुछ विद्वान दोस्तों यहाँ मही यान का अर्थ ये भी करते हैं कि पृथ्वी ही जिसका यान है, यान यानी रथ। संकेत ये किया जा रहा है कि रावण एक विशाल रथ पर सवार था और राम क्योंकि एक तपस्वी के रूप में थे, वलकल वेश में थे, तो ऐसी स्थिति में पृथ्वी ही युद्ध के दौरान उनका यान थी। कुछ विद्वान इस तरीके से भी इस पंक्ति का अर्थ करते हैं। राघव लाघव वारण वार, वार, वा, रावण वारण गत युग्म प्रहर। इस प्रकार राघव यानी श्री राम, लाघव यानी पूरी कुशलता के साथ रावण के प्रहार को निवार रहे थे, निवारण कर रहे थे यानी रोक रहे थे। और ऐसा करते करते उन्हें दो प्रहर हो गए थे। युग्म का अर्थ होता है दो, दो प्रहर गत यानी बीत चुके थे। आगे चलते हैं, दूसरे अंश पर आते हैं। प्रशमित है वातावरण। अब देखिए सूर्यास्त होते ही युद्ध समाप्त हो गया है। युद्ध के वर्णन के कुछ अंश हमने पढ़ लिए हैं। उसके बाद जब लौट कर आते हैं निराश हताश राम, क्योंकि रावण का पलड़ा युद्ध में भारी रहा है, तो चारों ओर शांत वातावरण है, उसका चित्रण कवि कर रहे हैं। परिवेश का चित्रण और राम की मनःस्थिति का चित्रण यहाँ किया जा रहा है। प्रशमित है वातावरण, कि वातावरण पूरी तरह से शांत है। नमित मुख सांध्य कमल, अति सुंदर प्रयोग। दोस्तों देखिए, कमल के फूल की क्या का क्या स्वभाव होता है? कमल के फूल का स्वभाव होता है कि सूर्य के उदय के साथ वो खिलता है और सूर्यास्त के साथ वो बंद होकर उसकी जो डंडी होती है जिस पर वो टिका रहता है यानी कमल नाल, वो झुक जाती है। तो क्योंकि राम का मुख कमल के समान सुंदर है, लेकिन इस वक्त उनकी मनस्थिति कैसी है? वे हताश और निराश हैं। तो मानो उनका जो तेज है, सूर्य का जो तेज उनके पास है, वो तेज उस समय अवसान की अवस्था में है। तो ऐसी स्थिति में उनका मुख क्योंकि निराशा और हताशा के कारण झुका हुआ है, तो कवि कल्पना करते हैं कि नमित मुख, नमित मतलब झुका हुआ, झुका हुआ मुख कैसा लग रहा है? सांध्य कमल के समान लग रहा है। संध्या में कमल सूर्यास्त के समय जिस प्रकार अपनी कमल नाल पर झुक जाया करता है बंद होकर, वैसा ही हताशा और निराशा से भरा हुआ श्री राम का कमल के समान मुख प्रतीत हो रहा है।
लक्ष्मण चिंता पल, और राम को इतना हताश और इस तरह से निराशा के सागर में डूबा हुआ देखकर चिंता से भर गए हैं लक्ष्मण जी, और उनके पीछे वे उनके श्री राम के पीछे लक्ष्मण जी चिंता में भर करके चल रहे हैं और लक्ष्मण जी के पीछे पूरी की पूरी वानर सेना, सकल यानी संपूर्ण सारी सेना पीछे पीछे चल रही है। रघुनायक आगे अवनी पर नवनीत चरण, और रघुनायक श्री राम सबसे आगे आगे चल रहे हैं। अवनी यानी पृथ्वी पर वे अपने नवनीत का अर्थ होता है मक्खन, मक्खन के समान कोमल कदमों को रखते हुए वे चल रहे हैं पृथ्वी पर। श्लथ, अब उनकी देखिए मनः स्थिति को उनकी वेशभूषा के द्वारा अभिव्यक्त कर रहे हैं कवि, ये उनके का कौशल की पराकाष्ठा है। तो देखिए श्लथ धनु गुण है। अब कैसा लग रहा है, क्योंकि हताश और निराश हैं, चेहरा झुका हुआ है, तो अब उनकी वेशभूषा कैसी होगी उसका वर्णन करते हैं निराला। श्लथ धनु, श्लथ मतलब ढीला, जो धनुष, धनुगुण, धनुष की जो डोरी है वो ढीली है। कटिबंध स्रस्त तूणीर धरण, और जो कटिबंध तूरीण, तूणीर होता है जिसमें बाण रखे जाते हैं, बाणों को धारण करने वाला तूणीर होता है, और तूणीर को धारण करने के लिए वो जो कमर में कटिबंध पहना करते थे वो भी ढीला होकर लटक गया है। यानी पूरे का पूरा व्यक्तित्व कैसा है, पूरा का पूरा व्यक्तित्व उनकी आकृति से भी उनकी हताशा और निराशा ही अभिव्यक्त हो रही है। दृढ़ जटा मुकुट हो विपर्यस्त प्रतिलट से खुल, और जो जटाएं जब वे युद्ध के युद्ध क्षेत्र में गए थे तो उस समय दृढ़ता पूर्वक मजबूती से वो सारी की सारे उनके केश जटा के रूप में बंधे हुए थे, लेकिन अब जब वे लौटे हैं युद्ध के बाद तो उनकी जो उनकी जो दृढ़ जटाएं, जटाओं का मुकुट जो बंधा हुआ था मस्तक पर, वो विपर्यस्त यानी छिन्न भिन्न होकर उसकी एक एक लट खुल करके बिखर गई है। फैला पृष्ठ पर, और वो लटाएं उनकी खुल करके, पृष्ठ मतलब पीठ, श्री राम की पीठ पर फैली है, क्योंकि घनी काली जटाएं हैं श्री राम के, केश घने काले और लंबे हैं, तो ऐसी स्थिति में वो पीठ पर फैले हुए हैं, भुजाओं पर फैले हुए हैं, वक्ष पर फैले हुए हैं, और पूरा विपुल उतरा ज्यों दुर्गम पर्वत पर नैशांतकार, और वक्ष पर, भुजाओं पर और पीठ पर फैले हुए उनके घले घने काले बाल ऐसे प्रतीत हो रहे हैं मानो किसी दुर्गम पर्वत पर रात्रि का अंधकार उतर आया हो। यानी श्री राम का जो व्यक्तित्व है वो इतना सुदृढ़ और इतना बलशाली प्रतीत होता है कि वे किसी पर्वत के समान प्रतीत हो रहे हैं, और उनके खुले हुए जो केश हैं घने वो रात्रि के अंधकार के समान प्रतीत हो रहे हैं। चमकती दूर ताराएं ज्यों हो कहीं पार, और जिस प्रकार रात्रि के अंधकार में आकाश में दूर कहीं छोटे-छोटे तारे दिखाई देते हैं, उसी तरह से उनके जो तेजस्वी नेत्र हैं वो उन घने काले बादलों में से, घने काले केशों के बीच से इस प्रकार दिखाई दे रहे हैं जैसे आकाश में दूर तारे चमकते दिखाई दे रहे हों। तो चमकती दूर ताराएँ, इसके द्वारा राम के नेत्रों की ओर संकेत किया गया है। है अब तीसरा अंश आ गया दोस्तों, है अमानिशा उगलता, बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्ति है राम की शक्ति पूजा की ये, इसको अच्छी तरह से समझ लेंगे। इस पद्यांश की खास बात यह है दोस्तों कि यहाँ प्रकृति और परिवेश के चित्रण के माध्यम से बहुत ही कुशलता से कवि ने राम की मनस्थिति का चित्रण किया है। तो है अमानिशा उगलता गगन घन अंधकार। अमानिशा क्या है? अमावस्या की रात। देखिए, निराला की भाषा की एक खास बात यह थी कि वे शब्दों को आवश्यकता अनुसार छोटा कर लिया करते थे। उसका उदाहरण है ये अमानिशा शब्द। निशा एक स्वतंत्र शब्द है जिसका अर्थ होता है रात्रि, लेकिन अमावस्या जो शब्द है वो यहाँ उन्हें उपयुक्त नहीं लग रहा था, तो उसे उन्होंने संक्षिप्त कर दो शब्दों को मिलाकर एक नए शब्द का निर्माण किया। इस तरह की नवीन शब्दों का निर्माण करने की प्रवृत्ति निराला के काव्य में बहुत ही सुंदर रूप में दिखाई देती है। तो अमा निशा हुआ, अमावस्या की रात है, उगलता गगन घन अंधकार। तो देखिए उगलता जो घना अंधकार वो इतना घना है कि ऐसा लग रहा है कि गगन यानी आकाश निरंतर अंधकार को उगलता जा रहा हो। उगलना किसका गुण होता है? एक मनुष्य का गुण होता है, यानी आकाश पर मानवीय गुणों का आरोप है, तो मानवीकरण अलंकार है। खो रहा दिशा का ज्ञान, और जब बहुत ज्यादा अंधेरा होता है और कहीं से कोई रोशनी की किरण नहीं आती तो दोस्तों हमें समझ में नहीं आता कि कौन सी दिशा हमारे रास्ते की है और कहां पर हमें जाना है। हमारी दिशाओं का ज्ञान खो जाता है। यानी इस खो रहा दिशा का ज्ञान इसके द्वारा किस ओर संकेत किया जा रहा है कि राम इतने हताशा और निराशा के अंधकार में है। पहले मैं आपको ये बता दूं कि अमावस्या की जो रात है, परिवेश में तो वो अमावस्या की रात है, लेकिन राम की मनस्थिति के संदर्भ में वो हताशा और निराशा की रात है। गगन घन अंधकार यानी अंधकार के घने होने से क्या संकेत है राम के संदर्भ में कि निरंतर उनकी ये हताशा और निराशा का जो अंधेरा है वो बढ़ता जा रहा है। अब आता है खो रहा दिशा का ज्ञान। जिस प्रकार घना अंधकार होने पर दिशाओं का बोध नहीं हम कर पाते, एक दिशाओं की का ज्ञान हमें नहीं होता, उसी तरह से राम के हृदय में इतना घना हताशा और निराशा का अंधकार है कि उन्हें ये समझ में नहीं आ रहा कि इस विषम परिस्थिति में जबकि रावण का पलड़ा भारी है तो मैं कौन सा मार्ग अपनाऊं, यानी उन्हें अपना सही राह दिख ही नहीं रही, जो समस्या उनके सामने है उसका समाधान उन्हें सूझ ही नहीं रहा। यहाँ इस प, इस पंक्ति के द्वारा इस ओर संकेत किया गया है। स्तब्ध है पवन चार, चार का मतलब है संचरणशील यानी गतिशील, यानी पवन का जो स्वभाव होता है वो क्या होता है कि वो निरंतर गतिमान होती है, बहती रहती है, चाहे तेज गति से बहे चाहे धीमी गति से, लेकिन वो संचरणशील जो पवन है वो भी इस वक्त स्तब्ध है, मानो रुकी हुई है। यानी राम ऐसा लग रहा है कि पूरी की पूरा अंदर उनके स्तब्धता छाई हुई है, यानी वे जैसे श्वास रोककर हताशा और निराशा के सागर में डूबे हुए हैं। अप्रतिहत गरज रहा पीछे अंबुधि विशाल, और एक चट्टान पर बैठे हैं श्री राम और उन, उस चट्टान के, उस पर्वत के पीछे नीचे की तरफ सागर है, विशाल सागर, और वो उसमें लहरें तेजी से उठ रही हैं और सागर गर्जना कर रहा है। ये परिवेश का चित्रण है, लेकिन इसके माध्यम से राम की मनस्थिति का चित्रण किस प्रकार है कि निरंतर एक सागर जैसी गर्जना की हलचल उनके हृदय में हो रही है, यानी कि उनके हृदय में विचारों का संघर्ष चल रहा है, उद्वेलन चल रहा है, उसे सागर के माध्यम से अभिव्यक्त किया है कवि ने। भूधर जो ध्यान मग्न कल जलती केवल मशाल, और जो पर्वत है वो कवि कल्पना करते हैं जैसे, क्योंकि पर्वत हमेशा अचल होते हैं, उन्हें इसीलिए अचल भी कहा जाता है, तो वो किसी पर्वत को कवि ध्यानमग्न योगी के समान बताते हैं। यहाँ भी मानवीकरण अलंकार भी हो गया और ज्यों होने के कारण उत्प्रेक्षा भी हो गया। अब ये तो परिवेश का चित्रण हुआ। राम की स्थिति क्या है कि राम भी अपने उस संकट में डूबे हुए हैं, ध्यानावस्थित हैं और इस चिंतन में लीन हैं कि इस समस्या का क्या समाधान ढूंढा जाए। तो किस तरह से वो ध्याना ध्यान मग्न तपस्वी की तरह अपनी समस्या का समाधान तलाश करने में निमग्न है। केवल जलती मशाल, और बाहर उनका जो शिविर है जहां वे बैठे हैं चट्टान पर, वहां पर एक मशाल जल रही है, बाकी चारों ओर घना अंधकार है। राम के अर्थ में इसका क्या अर्थ हुआ कि मन में गहरा अंधकार है, लेकिन एक कहीं ना कहीं एक उनके चेतना की जो लौ है वो अब भी प्रज्वलित है, जल रही है। आगे चलें। स्थिर राघवेंद्र को हिला रहा फिर फिर संशय, यानी राघवेंद्र यानी श्री राम यद्यपि स्वभाव से स्थिर हैं, यानी स्थित प्रज्ञ हैं। स्थित प्रज्ञ व्यक्ति कौन होता है? जो विषम से विषम स्थिति आने पर भी विचलित न हो, जिसकी जो पूरी तरह से अपने आप में दृढ़ रहे, विचलन जिसमें न हो, ऐसे श्री राम को भी आज हताशा और निराशा के कारण बार-बार जो संशय है वो हिला रहा है। यानी एक ओर श्री राम के व्यक्तित्व की विशेषता बताई जा रही है स्थिरता, दूसरी ओर हिलने की बात की जा रही है, यानी दो परस्पर विरोधी बातें, तो विरोधाभास अलंकार हुआ।
रह रह उठता जग जीवन में रावण जय भय, और बार बार उनके मन में संशय क्या उत्पन्न हो रहा है, किसके कारण वे हिल रहे हैं, कि उन्हें बार बार ये संशय उत्पन्न हो रहा है कि कहीं रावण की विजय न हो जाए और उसके कारण वे भयभीत हैं, क्योंकि यदि रावण की विजय हो गई तो रावण की विजय का अर्थ है अधर्म की विजय। तो ऐसी स्थिति में इस संसार में जो धर्म की स्थापना करने का दायित्व है श्री राम का, वो नहीं हो सकेगा और अधर्म स्थापित हो जाएगा। इसी बात से अंदर ही अंदर उद्वेलित हैं, विचलित हैं श्री राम। जो नहीं हुआ आज तक है हृदय रिपुदम्य श्रांत, एक भी अयुत लक्ष्य में रहा जो दुराक्रांत। कवि कहते हैं कि राम का वो हृदय जो कभी रिपु द्रम्य शांत यानी शत्रुओं का दमन करने में श्रांत यानी थका नहीं, जिन श्री राम ने के हृदय ने कभी शत्रुओं का, अधर्मियों का नाश करने में, उनका दमन करने में कभी कोई थकान महसूस नहीं हुई, और वो एक भी, एक अकेला होकर भी अयुत यानी हजारों और लक्ष्य यानी लाखों, हजारों लाखों का सामना दुराक्रांत बिना विचलित करता रहा, जिसने कभी अपना कदम पीछे नहीं हटाया, जो अटलता से, पूरी अडिगता से डटा रहा शत्रुओं के सामने अकेला होकर भी। आगे चलें। कल लड़ने को हो रहा विकुल विकल वह बार बार, और वही श्री राम का हृदय जो इतना स्थिर है, इतना संकल्पनिष्ठ है, इतना शौर्य और पराक्रम से भरा हुआ है, वो कल के युद्ध में रावण की विजय होने की आशंका से बार बार विकल यानी व्याकुल हो रहा है। असमर्थ मानता मन उद्यत हो हार हार, बार बार उनके हृदय में अपनी असमर्थता जाहिर हो रही है, असमर्थता का भाव आ रहा है, और वे बार बार अंदर से उनकी, उनका हृदय उन्हें ये मानने के लिए विवश कर रहा है कि निश्चय ही कल के युद्ध में उनकी हार होने वाली है, उनकी पराजय होने वाली है। अगला अगला आता है, लख महानाश शिव अचल हुए क्षण भर चंचल। ये वो प्रसंग है दोस्तों जब हनुमान जी श्री राम के अश्रु देख करके और विचलित होकर क्रोध में भर करके आकाश में ऊर्ध्वगमन कर जाते हैं और महाकाश को निकलने के लिए हो जाते हैं। पूरी सृष्टि कंपायमान हो उठती है उनके क्रोध के समक्ष, और इस विनाशकारी स्थिति को देखकर शिव जी की क्या प्रतिक्रिया होती है उसका वर्णन यहाँ किया गया है। लख महानाश, जब हनुमान जी को क्रोध में भरकर दे, भरे हुए देखा शिव जी ने, तो वे लख यानी देखकर, सृष्टि का विनाश उनकी, उनके सामने बिल्कुल स्पष्ट रूप से दिखाई देने लगा, उन्हें लग, लग गया, महसूस हो गया, अनुभव हो गया कि यदि हनुमान जी को समय रहते नहीं रोका गया, इनके क्रोध को शांत नहीं किया गया, तो निश्चय ये पूरी की पूरी सृष्टि समाप्त हो जाएगी। तो ऐसा देखकर जो अचल रहने वाले, प्रत्येक स्थिति में अडग, अडिग रहने वाले, कभी विचलित न होने वाले जो शिव हैं, वो भी क्षण भर के लिए चंचल हो गए। यानी विरोधी स्थितियां तो विरोधाभास अलंकार। अचल शिव कैसे हो गए? चंचल हो गए, क्षण भर के लिए विचलित हो गए। श्यामा के पदतल भार धरण हर मंद्र स्वर। और ये विश्व, ये पूरी की पूरी जो पंक्ति है, ये हर यानी शिव जी, शिव जी का विशेषण है ये पूरी की पूरी पंक्ति। यानी क्या कहा गया है? श्यामा यानी शक्ति यानी महाकाली, महाकाली के चरणों का भार धारण करने वाले भगवान शिव। एक बार जब राक्षसों का संहार करते हुए महाकाली के रूप में, रौद्र रूप में, क्रोध से भरकर माँ राक्षसों का संहार कर रही थी और उनके, उनका क्रोध इतना बढ़ चुका था कि उससे पूरी सृष्टि का विनाश संभव था, तो उनके क्रोध को शांत करने के लिए उनके सामने शिवजी जमीन पर लेट गए थे और क्रोध में आविष्ट होकर आगे बढ़ती हुई महाकाली का कदम उनके वक्ष पर, उनके सीने पर आ गया था और तत्काल वे रुक गईं और उनका क्रोध शांत हो गया। तो उसी प्रसंग के आधार पर यह विशेषण बनाया गया है कि श्यामा के चरणों के भार को धारण करने वाले भगवान शिव मंद्र स्वर में, धीमे किंतु गूंजते हुए स्वर में बोले। संवरो देवी, ये कथन किसका है, ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है। संवरो देवी यानी शक्ति से कहा कि संवरो यानी रुको, देवी निज तेज, अपने तेज को रोको, अपने तेज का प्रसार रोको, नहीं वानर यह, ये कोई साधारण वानर नहीं है जिसके सामने तुम अपने तेज का प्रसार कर रही हो। नहीं हुआ श्रृंगार युग्मगत महावीर, ये वो महावीर है जो कभी अपने जीवन काल में श्रृंगार में लीन नहीं हुआ, यानी जिसने सदैव ब्रह्मचर्य व्रत का पालन किया है। अर्चना राम की मूर्तिमान अक्षय शरीर, और इसका जो ये अक्षय, कभी क्षय न होने वाला यानी अमर जो शरीर है, वो राम के प्रति आराधना का जीवंत स्वरूप है, मूर्तिमान स्वरूप है। चिर ब्रह्मचर्य रत, और हमेशा से ब्रह्मचर्य का पालन करने वाला रहा है, ब्रह्मचर्य के मार्ग का गामी रहा है। ये एकादश रुद्र धन्य, और ये ग्यारहवां रुद्र है, और ये धन्य है, इसलिए इसके समक्ष तेज को, अपने तेज के प्रसार को हे शक्ति, हे मां रोको, ऐसा शिवजी ने देवी से कहा। मर्यादा पुरुषोत्तम के सर्वोत्तम, और ये जो वानर है ये मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम का अनन्य भक्त है।
लीला सहचर, और वो मानव जो पृथ्वी पर लीला कर रहे हैं उसमें उनका सहचर है, साथी है, उनके दिव्य भावों को धारण करने वाला है। यदि हे देवी आपने इन पर प्रहार किया तो करने पर होगी देवी तुम्हारी विषम हार। तो ऐसी स्थिति में हे देवी तुम्हें अपनी भयंकर हार का, पराजय का सामना करना पड़ेगा। विद्या काले आश्रय इस मन को दो प्रबोध, इसलिए तुम्हारे लिए उचित यही होगा कि इस, इस वानर से युद्ध करने की अपेक्षा तुम इसे बुद्धि के द्वारा शांत करो, इसको, इसको सही मार्ग दिखाओ, इसको प्रबोधित करो। अगले बिंदु पर आते हैं, सहसा नभ में। अब किस प्रकार प्रबोधित किया शक्ति ने, उसका वर्णन यहाँ किया जा रहा है कि शक्ति को समझ में आया कि यदि मैं इसी रूप में हनुमान जी को प्रबोधित करने का प्रयत्न करूँगी तो संभवतः वे प्रबोधित नहीं होंगे, मेरी बात को समझेंगे नहीं। तो बहुत कौशल से शक्ति ने उनकी माता अंजना का रूप धारण किया। तो सहसा नभ से अंजना रूप का हुआ उदय, अंजना के रूप में शक्ति उदित हुई आकाश में, बोली, और उन्होंने पुत्र से यानी हनुमान जी से क्या कहा, बोली माता तुमने रवि को जब लिया निगल के, जब तुम बहुत छोटे थे तब तुमने सूर्य को निगल लिया था, तब नहीं बोधता, तब तो तुम बालक थे, तुम्हें समझ नहीं थी इसलिए तुमने ऐसा कर लिया तो कोई फर्क नहीं पड़ा। रहे बालक केवल, यह वही भाव कर रहा तुम्हें व्याकुल रह रहे, लेकिन बचपन का वो भाव अब जबकि तुम समझदार हो गए हो, बुद्धिमान हो गए हो, तुम्हें वही बचपन का भाव अब भी व्याकुल करता है। यह लज्जा की है बात कि मां रहती सहसह, और मेरे लिए, क्योंकि मैं तुम्हारी माता हूं, तो मेरे लिए तुम्हारी इस तरह की जो लीलाएँ हैं, इस तरह के जो कार्य हैं, जो सृष्टि के लिए विनाशकारी हैं, उनके कारण मुझे बहुत कुछ सहना पड़ता है और ये मेरे लिए बहुत ही लज्जाजनक बात है, शर्मिंदगी की बात है। आगे चलें। ये महाकाश, और जिस महाकाश को निगलने के लिए हे पुत्र तुम तत्पर हो रहे हो, ये जो महाकाश वही महाकाश है जहाँ शिवजी निवास करते हैं। पूजते, और वो शिवजी कौन है? पूजते जिन्हें श्री राम, उसे ग्रसने को चल, कि श्री राम के आराध्य हैं भगवान शिव, और तुम उस, और भगवान शिव रहते हैं महाकाश में, और शिव कौन है? श्री राम के आराध्य हैं, और तुम अपने आराध्य के आराध्य का जो स्थान है, निवास स्थान, उसी को ग्रसने के लिए, निगलने के लिए तत्पर हो गए हो। क्या नहीं कर रहे तुम अनर्थ? जरा सोच कर देखो बुद्धि से, क्या तुम ये अनर्थ नहीं कर रहे हो? सोचो मन में। क्या दी आज्ञा ऐसी कुछ श्री रघुनंदन ने? क्या तुम्हें ऐसा करने के लिए रघुनंदन ने अर्थात श्री राम ने आज्ञा दी है? तुम सेवक हो, तुम तो श्री राम के सेवक हो, छोड़कर धर्म कर रहे कार्य, और तुम अपने स्वामी की बिना आज्ञा के इतना बड़ा कार्य कर रहे हो, तो मेरा, मुझे ऐसा प्रतीत होता है हे पुत्र कि तुम अपने सेवक धर्म का पालन नहीं कर रहे, उसका त्याग कर रहे हो।
क्या असंभाव्य हो यह राघव के लिए धारे, और ये असंभव काम जब तुम कर लोगे तो क्या ये राघव के लिए यानी श्री राम के लिए इसको सह न पाना संभव हो पाएगा? अर्थात माता ध्यान दिलाती है कि इसको राम किसी भी स्थिति में सहन नहीं कर पाएंगे। कपि हुए नम्र, और जैसे ही ये प्रबोधन माता अंजना के रूप में शक्ति ने श्री हनुमान को दिया तो वे विनम्र हो गए, यानी उनका क्रोध शांत हो गया। क्षण में माता छवि हुई लीन और माता की छवि आकाश से विलीन हो गई। उतरे धीरे धीरे गह प्रभुपद हुए दीन, और पूरी शांत भाव से, पूरी दीनता से, पूरे अपने प्रभु के प्रति समर्पित भाव से वे धीरे धीरे पृथ्वी पर उतरे और शांत भाव से प्रभु के चरणों में विराजमान हो गए। अगला अंश आता है, रघु गौरव लग हुए जा रहे तुम इस क्षण। ये वो प्रसंग है जबकि सारी सेना के लोग, जितने भी सेना नायक हैं, वे सब देख रहे हैं राम की हताशा, निराशा, उनके विचलन को। तो ऐसी स्थिति में ये कथन है विभीषण का। विभीषण मित्र होने के नाते ये आवश्यक समझते हैं कि वे श्री राम को समझाएं और इस हताशा और निराशा के सागर से बाहर निकालें। तो वो कहते हैं रघुकुल गौरव के, हे रघुकुल गौरव श्री राम, लघु हुए जा रहे तुम इस समय बहुत हीनता के बोझ से, हीनता के बोझ से इस क्षण बहुत दबे जा रहे हो, यानी निराशा के दबाव के कारण तुम अपनी सामर्थ्य को, अपनी शक्ति को पहचान नहीं पा रहे हो। तुम फेर रहे हो पीठ, और अपनी इस लघुता के कारण, इस हीनता के बोझ के कारण, अपनी इस असमर्थता के भाव के कारण तुम निरंतर इस युद्ध से पीठ फेर रहे हो, जबकि ये युद्ध करना तुम्हारे लिए एक सीता जी के पति के रूप में भी तुम्हारा दायित्व है और इस पृथ्वी पर से अधर्म का नाश करने के लिए भी तुम्हारा नैतिक दायित्व है। हो रहा हो जब जय रण, और ऐसी स्थिति में जबकि तुम्हारी युद्ध में जय पूरी तरह से संभावित है, तुम इस समय युद्ध क्षेत्र से यदि पीठ मोड़ोगे, मुख मोड़ोगे, अपनी तत्परता प्रदर्शित नहीं करोगे तो ये तुम्हारे लिए अच्छा नहीं है। इस तरह से कौन समझा रहे हैं? विभीषण श्री राम को समझा रहे हैं। कितना श्रम हुआ व्यर्थ, और आप सोच कर देखिए हे प्रभु कि कितना परिश्रम हमने इस कार्य के लिए, इस, इस विजय प्राप्ति के लिए किया था, वो सब व्यर्थ हो जाएगा। आया जब मिलन समय, और आज जबकि जानकी जी से, माता से मिलने का समय आपका निकट आ रहा है, तब आप इस तरह से युद्ध से पीठ फेर कर अपने दायित्व से विमुख नहीं हो सकते। तुम खींच रहे हो हस्त जानकी से निर्दय। तो ये यदि आप ऐसा करेंगे तो संभवतः ये प्रमाणित हो जाएगा कि आप निर्दय होकर के, संवेदनाहीन होकर जानकी की ओर से अपना हाथ खींच रहे हो, यानी उनके प्रति आपका जो दायित्व है उसका निर्वाह करने से पीछे हट रहे हो।
अगला, बोले रघुमणि, मित्रवर विजय होगी न सवर। और ये बात सुनकर के विभीषण की रघुमणि यानी श्री राम बोले कि हे मित्र, मैं इसलिए परेशान हूँ, व्याकुल हूँ, हताश हूँ, निराश हूँ, क्योंकि मुझे स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि इस युद्ध में मेरी विजय नहीं होगी। यह नहीं रहा नर वानर का राक्षस से रण, क्योंकि अब ये युद्ध मनुष्य और वानर का राक्षसों से युद्ध नहीं रहा, बल्कि उतरी पा महाशक्ति रावण से आमंत्रण। रावण ने शक्ति की उपासना कर उन्हें अपने पक्ष में कर लिया है और शक्ति उसके पक्ष में आ गई है। तो ऐसी स्थिति में शक्ति पर विजय प्राप्त करना मेरे लिए असंभव है, हमारी सेना के लिए असंभव है। अन्याय जिधर, बोले मेरा विचलन इस बात पर है कि अन्याय जिधर है उधर शक्ति, कि मैं तो अन्याय का नाश करने की कोशिश कर रहा हूँ, अधर्म का नाश करने की कोशिश कर रहा हूँ, ताकि लोक मंगल की स्थापना हो सके, लोक कल्याण हो सके, लेकिन यदि शक्ति ही अन्याय का साथ देंगी तो मैं अपने इस धर्म को भला कैसे पूरा कर पाऊँगा। इस पंक्ति को कंठस्थ कर लेंगे दोस्तों, ये किसका कथन है, क्यों कहा अन्याय जिधर है उधर शक्ति, अन्याय का साथ दे रही है, श्री राम का कथन है। कहते छल छल, और ऐसे कहते कहते हो गए नयन, उनके नेत्रों से अश्रुओं की धारा प्रवाहित होने लगी और फिर से पृथ्वी पर कुछ आँसू उनके गिर पड़े। अगला बिंदु, बोले विश्वस्त कंठ से जाम्बवान, ये सारी बात रघुकुल रघु वंश की, रघुवंश मणि की यानी श्री राम की सुनकर जाम्बवान बोले, रघुवर विचलित होने का नहीं देखता मैं कारण, कि आपका ये जो विचलन है इसका मैं कोई उचित कारण नहीं देख पा रहा हूँ। हे पुरुष सिंह, के आप तो पुरुषों में सिंह के समान है, यानी आप बलशाली हैं, ओजस्वी हैं, शौर्यवान और पराक्रमी हैं, तुम भी यह शक्ति करो धारण, कि यदि उसने शक्ति की उपासना करके उन्हें अपने पक्ष में किया है तो आप भी शक्ति की उपासना करके इस शक्ति को धारण करो, यानी शक्ति को अपने पक्ष में करो। ये पंक्ति बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों, कंठस्थ कर लेंगे। आराधन का दृढ़ आराधन से दो उत्तर, और उसने आराधना की है, आप उससे भी अधिक दृढ़ता से शक्ति की उपासना करके उसका जवाब, उसको आराधना का जवाब आराधना से ही दो। तुम वरो विजय संयत प्राणों से प्राणों पर, इस प्रकार तुम अपने प्राणों से प्राणों पर विजय प्राप्त करो, अपने आप को संतुलित करो और अपने आप को कहां किस ओर लगाओ, शक्ति की उपासना में लगाओ। रावण अशुद्ध होकर भी, जाम्बवान कह रहे हैं, जाम्बवान का कथन कथन है, इस पंक्ति पर भी प्रश्न पूछा जाता है कि रावण यदि अशुद्ध भावों वाला होकर भी यदि कर सकता त्रस्त, लोगों को भयभीत कर सकता है, तो फिर तुम तो धर्म की स्थापना करने के लिए संकल्पित हो, तो ऐसी स्थिति में तुम तो निश्चय ही सिद्ध करोगे उसे ध्वस्त, उसका नाश करने में सफलता प्राप्त करोगे। शक्ति की करो मौलिक कल्पना। जाम्बवान सलाह देते हैं कि अब आपका दायित्व ये है कि आप शक्ति की मौलिक कल्पना करें, उसकी करो पूजन, उसकी आराधना करें, छोड़ दो समर जब तक न सिद्धि हो रघुनंदन। और ऐसी स्थिति में हे रघुनंदन, हे श्री राम, तब तक युद्ध छोड़ दो जब तक कि तुम्हें शक्ति प्राप्त न हो जाए, यानी शक्ति का वरदान न मिल जाए। अगला, मातः दशभुजा विश्व ज्योति मैं हूँ आश्रित। तब शक्ति की मौलिक कल्पना करते हैं श्री राम और शक्ति से कहते हैं कि हे माँ, दस भुजाओं वाली माँ, विश्व की कण कण में जिनका प्रकाश विद्यमान है, विश्व की ज्योति है वो, मैं आपकी शरण में हूँ। कौन कह रहे हैं? श्री राम कह रहे हैं शक्ति से। हो विद्य शक्ति से खल महिषासुर मर्दित, कि आप अद्भुत शक्ति से युक्त हैं और आप दुष्ट, खल मतलब दुष्ट, महिषासुर का मर्दन करने वाली हैं, नाश करने वाली हैं। जन रंजन चरण कमल तल, और आपके चरण कमलों में लोक कल्याण कर का भाव लेकर कौन रहता है? धन्य सिंह गर्जित, गर्जना करता हुआ सिंह विद्यमान है और वो गर्जना करता हुआ सिंह धन्य है। यह यह मेरा प्रतीक कि मैं इसको अपने रूप में देख रहा हूँ, मानो ये सिंह कोई और नहीं बल्कि स्वयं मैं हूँ। तो यह मेरा प्रतीक, मातः समझा इंगित के हे माँ, मैं आपका संकेत, इंगित यानी संकेत, मैं आपका ये संकेत समझ गया, मैं सिंह कि मैं आपका सिंह हूँ, इसी भाव से करूँगा अभिनंदित। मैं अपने आप को आपको शक्ति के रूप में, माता के रूप में देखूँगा, ये मौलिक कल्पना है, और मैं स्वयं को आपके चरणों में विद्यमान रहने वाले सिंह के रूप में देखकर आपकी मान मानकर आपकी आराधना करूँगा। अगला बिंदु, देखो बंधुवर सामने स्थिर जो वह भूधर, शोभित शत हरित गुल्म तृण से श्यामल सुंदर। अब श्री राम कहते हैं कि देखो बंधुवर, अपने साथियों को कहते हैं कि ये सामने जो भूधर, ये जो सामने पहाड़ दिखाई दे रहा है, जिस पर शत यानी सैकड़ों हरी भरी गुल्म औषधियाँ, जड़ी बूटियाँ विद्यमान है, और ये उन औषधियों और जड़ी बूटियों के हरे भरे स्वरूप के कारण बहुत ही श्यामल यानी हरा भरा और सुंदर दिखाई दे रहा है। पार्वती कल्पना है इसकी, ये साक्षात पार्वती के रूप में मेरे सामने उपस्थित है, ये पार्वती के आकार के रूप में उपस्थित है। इसकी मकरंद बिंदु और इसकी जो जड़ी बूटियाँ, जो औषधियाँ, जो वनस्पतियाँ इस पर्वत पर हैं, उनके पुष्पों के जो परागकण हैं, वो मानो पार्वती माता के नेत्रों से निकलने वाले स्नेह के कण हैं जो हम सब में वितरित हो रहे हैं, हम सबको प्राप्त हो रहे हैं। गरजता चरण प्रांत पर सिंह वह नहीं सिंधु, और वह जो सागर इस भूधर के यानी इस पर्वत की तलहटी में जो सागर गर्जना करता हुआ जिसकी लहरें से टकरा रही हैं, वास्तव में वो सागर नहीं है बल्कि गर्जना करता हुआ माता की शक्ति के चरणों में रहने वाला सिंह है। यानी आपको ध्यान देना है कि पर्वत किस रूप में की, पार्वती के रूप में की भगवान ने, श्री राम ने, और मकरंद बिंदुओं को किस रूप में देखा? माँ के नेत्रों से प्रसारित होने वाले स्नेह के बिंदुओं के रूप में देखा। और सागर को किस रूप में देखा? गर्जना करते हुए सिंह के रूप में देखा। ये उनकी शक्ति की मौलिक कल्पना थी। दशदिक समस्त हैं हस्त, और क्योंकि माँ के भुजाएँ कितनी होती हैं? दस। तो ये जो दसों दिशाएँ हैं ये मानो माता के हाथ हैं। और देखो ऊपर अंबर में हुए दिगंबर अर्चित शशि शेखर, और माता के आराध्य कौन है? शशि शेखर, यानी जो अपने मस्तक पर चंद्रमा को धारण करते हैं, अर्थात शिव। शिव को दिगंबर कहा जाता है क्योंकि दिशाएँ ही उनका वस्त्र होती हैं, वे वस्त्र धारण नहीं करते, मृग चर्म केवल धारण करते हैं। तो ऐसी स्थिति में वे कहते हैं, और देखो आकाश में किस प्रकार पार्वती माता यानी शक्ति के आराध्य शशि शेखर यानी चंद्रमा को अपने मस्तक पर धारण करने वाले दिगंबर शिव अवतरित हो गए हैं। लख महाभाव मंगल पदतल धस रहा गर्व, और इस महान दृश्य को देख करके मुझे ऐसा प्रतीत हो रहा है मानो अहंकार जो है वो इस पृथ्वी में धंसता चला जा रहा है। अर्थात सांकेतिक अर्थ क्या हुआ कि अहंकार का मानो नाश होता जा रहा है। मानव के मन का असुर मंद हो रहा खर्व, और मानव के मन में, मनुष्य के हृदय में जो असुर बैठा हुआ है यानी जो राक्षसी वृत्तियाँ हैं, वे राक्षसी वृत्तियाँ धीरे धीरे मंद यानी प्रभावहीन हो रही, प्रभावहीन होकर खर्व यानी नष्ट होती जा रही हैं। आगे चलते हैं। अगला, द्विप्रहर रात्रि साकार हुई दुर्गा छिपकर। अब शक्ति की आराधना प्रारंभ कर चुके हैं और अंतिम 108वां इंदिवर उन्हें माता के चरणों में अर्पित करना है। उसका वर्णन करते हुए कवि कहते हैं कि द्विप्रहर रात्रि, रात्रि का दूसरा पहर चल रहा है, साकार हुई दुर्गा छिपकर और आराधना से प्रसन्न होकर दुर्गा दबे कदमों से साकार हो गई, यानी वहाँ प्रकट हो गई पूजा के स्थान पर जहाँ श्री राम ध्यान मग्न होकर शक्ति की आराधना में लीन है। हंस उठा ले गई पूजा का प्रिय इंदीवर, और हँसते हुए, क्योंकि उनका उद्देश्य राम को विचलित करना नहीं था, उनका उद्देश्य था उनकी परीक्षा लेना, तो वे हँसते हुए मुस्कुराते हुए पूजा का जो आखिरी इंदीवर था, जो 108वां नीलकमल था, उसे उठाकर ले गई। यह अंतिम जप और ये आखिरी जप था, 108वां इंदीवर चढ़ाने का जप था। ध्यान में देखते चरण युगल, और ध्यानावस्थित थे श्री राम और उनके ध्यान में माता के दोनों चरण विद्यमान थे और उन्हीं पर उनका ध्यान केंद्रित था। राम ने बढ़ाया कर लेने को नीलकमल, और ऐसी स्थिति में ध्यानावस्थित अवस्था में अपने ध्यान को माता के दोनों चरणों में केंद्रित रखते हुए श्री राम ने बंद नेत्रों से ही अपना हाथ आगे बढ़ाया ताकि वे 108वां नीलकमल उठाकर मां के चरणों में अर्पित कर सकें। कुछ लगा न हाथ, लेकिन जब वहाँ उस स्थान पर इंदीवर उनके हाथ में नहीं आया, हुआ सहसा स्थिर मन चंचल, तो उनका स्थिर मन एकाएक विचलित हो गया। वे वापस फिर से एक बार हताश और निराश और विचलित हो गए। ध्यान की भूमि से उतरे, क्योंकि उनका वो ध्यान की अवस्था में ऊर्ध्वगामी हो चुके थे, तो ऐसी स्थिति में वे धीरे धीरे नीचे उतरे, भूमि पर उतरे, यानी सामान्य हुए, खोले पलक विमल, और उन्होंने विमल यानी अपने निर्मल नेत्र धीरे धीरे खोले। देखा वह रिक्त स्थान, और सामने जब उन्होंने दृष्टि दौड़ाई जहां पर इंदीवर रखे थे, वहां पर वे उन्होंने उस स्थान को खाली देखा। यह जप का पूर्ण समय, तो उनके मन में तत्काल ये विचार उत्पन्न हुआ कि ये तो जप के पूरे होने का अंतिम आखिरी क्षण है, आसन छोड़ना असिद्धि। यदि मैं इस समय इंदिवर न होने के, के कारण उसे लेकर 108वें इंदिवर को लेने जाऊं तो मेरा ये जो आराधना है, आसन छोड़ते ही ये असिद्ध हो जाएगी, यानी निष्फल हो जाएगी। भर गए नयन द्वय, और ये विचार आते ही कि उनकी आराधना सफल नहीं हो पाएगी, उनके नेत्र जो थे वो अश्रुओं से भर गए। धिक जीवन को जो पाता ही आया विरोध, बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं, इन पर आधारित प्रश्न भी परीक्षा में पूछे जाते हैं कि इससे निराला के जीवन की अभिव्यक्ति भी होती है। तो धिक जीवन के ऐसे जीवन को धिक्कार है जिसे हमेशा विपरीत परिस्थितियों का ही सामना करना पड़ा। ये उस समय कहते हैं श्री राम जबकि 108वां इंदीवर उठा करके ले गई है शक्ति। धिक साधन जिसके लिए सदा ही किया शोध, कि हमेशा मैं जिस साधन की का शोध करता रहा, उस मेरे उस शोध को भी धिक्कार है, उस साधन को भी धिक्कार है। जानकी हाय उद्धार प्रिया का हो न सका, कि जानकी जिसका उद्धार मैं रावण के वध के माध्यम से, अधर्म के नाश के माध्यम से करना चाहता था, वो भी मैं नहीं कर पाया, क्योंकि मेरा ये जो कार्य है, आराधना का कार्य, ये निष्फल होने जा रहा है। वह एक और मन रहा राम का जो न थका, ये पंक्ति बहुत महत्वपूर्ण। तो जैसे ही उनके मन में ये विचार आया तो वे उनके मन में सामान्यतः निराशा का भाव उदित हुआ, लेकिन उनकी चेतना में अब भी उत्साह और उमंग विद्यमान थी, पूरा उनकी चेतना पूर्णतः जागृत थी। तो ये एक और मन के द्वारा किस बात की ओर संकेत किया गया है? राम की चेतना की ओर, जो नहीं जानता, क्योंकि उनकी चेतना दैन्य यानी दीनता नहीं जानती, अपने आप को असहाय समझना नहीं जानती, नहीं जानता विनय, विनम्र होना नहीं जानती, क्योंकि उसमें पौरुष और पराक्रम कूट कूट कर भरा है। कर गया भेद वह माया वरण प्राप्त कर जय, बुद्ध के दुर्ग पहुंचा विद्युत गति हत चेतन। तो ऐसी स्थिति में वो जो मन था, जो पराजित नहीं होना जानता, वो फिर से जागृत हुआ, यानी उनकी चेतना जागृत हो गई और बुद्धि के द्वार पर विद्युत की सी गति से ऊपर उठी और बुद्धि के द्वार पर पहुंची, यानी संतुलित बुद्धि से श्री राम उस समस्या का समाधान तलाश करने लगे कि कहां से वे 108वां नील कमल प्राप्त करें और अपने कार्य को संपन्न करें।
राम में जगी स्मृति, और जैसे ही बुद्धि उनकी संतुलित हुई, उन्होंने चिंतन प्रारंभ किया तो उनकी स्मृति जागृत हो गई। सजग पा भाव प्रवण, और उनके जो भाव थे वो संतुलित हो गए। और फिर क्या हुआ, उन्हें तुरंत एक उपाय सूझा, यह है उपाय, कह उठे राम ज्यो मंद्रित घन। ये पंक्तियाँ भी बहुत महत्वपूर्ण है, प्रश्न पूछा जाता है। फिर अचानक उन्हें याद आया, गूंजते हुए बादलों के समान गर्जना करते हुए धीमे धीमे स्वर में राम बोले, हाँ ये उपाय है। क्या उपाय है? कहती थी माता मुझको राजीव नयन के पास, माता बचपन में मुझे राजीव नयन कहा करती थी और आज मुझे एक राजीव की ही जरूरत है, एक इंदीवर की ही आवश्यकता है। दो नील कमल है शेष, तो मैं क्यों विचलित हो रहा हूं, मेरे पास अभी दो नेत्रों के रूप में दो इंदीवर विद्यमान है। तो अभी यह पुरश चरण और ये जो आगे का जो चरण है, आराधना का जो अंतिम चरण है, पूरा करता हूं देकर माता एक नयन। तो ऐसी स्थिति में हे माता, मैं अपना नेत्र, जिसे मेरी माँ कमल के समान सुंदर नेत्र कहा करती थी, उसे कमल के रूप में मैं आपको अर्पित कर अपने इस आराधना के अंतिम चरण को पूर्ण करता हूं। जैसे ही राम ने यह निर्णय लिया और उन्होंने अस्त्र उठाया अपना नेत्र समर्पित करने के लिए, कांपा ब्रह्मांड, पूरा ब्रह्मांड डोलने लगा। हुआ देवी का त्वरित उदय और शक्ति तो तत्काल वहीं उनके सामने साक्षात अवतरित हो गई। साधु साधु, और क्या कहा शक्ति ने राम से, ये पंक्तियाँ बहुत महत्वपूर्ण है। साधु साधु साधक धीर, कि धन्य हो धन्य हो हे साधना करने वाले धैर्यवान श्री राम, तुम धन्य हो। धर्म धन धन्य राम, हे धर्म के मार्ग को ही अपना वास्तविक धन मानने वाले हे राम, तुम धन्य हो। कह लिया भगवती ने राघव का हस्त थाम, और ऐसा कहते हुए भगवती ने यानी शक्ति ने राम के हाथ को थाम लिया, यानी उन्हें अपना नेत्र अर्पित करने से रोका। देखा राम ने सामने श्री दुर्गा भास्वर, और राम ने आँखें खोलकर देखा कि सामने अत्यधिक दैदीप्यमान तेज से युक्त दुर्गा उनके सामने साक्षात खड़ी थी। वामपद असुर स्कंध पर, और उनका वामपद यानी बायां चरण, असुर यानी राक्षस के, स्कंध यानी कंधे पर। बायां चरण कहाँ था? राक्षस के कंधे पर। रहा दक्षिण हरि पर, और जो दायां था, दक्षिण यानी दायां, जो चरण था वो हरि, हरि का अर्थ होता है सिंह, सिंह पर था, दायां सिंह पर और बायां राक्षस के कंधे पर। ज्योतिर्मय रूप और अद्भुत ज्योति से युक्त उनका रूप था। हस्तदश विविध अस्त्र सज्जित, और उनके दसों हाथों में विभिन्न प्रकार के अस्त्र शस्त्र सुसज्जित थे। मंद स्मित मुख, मुख पर हल्की हल्की मुस्कुराहट थी। लख हुई विश्व की श्री लज्जित, और उनका वो जो सुंदर रूप था उसको, उसके समक्ष संपूर्ण संसार का सौंदर्य लज्जित हो जाए, इतना अनुपम माँ का वो सौंदर्य था।
है दक्षिण में लक्ष्मी और उनके दाहिनी ओर लक्ष्मी विराजमान थी, उनके बाईं ओर सरस्वती विराजमान थी, उनके दक्षिण में दाहिनी ओर गणेश जी थे और बाईं ओर उनके रण रंग राग यानी सैनिक की युद्ध की वेशभूषा में, सैनिक की वेशभूषा में कार्तिकेय विद्यमान थे, क्योंकि कार्तिकेय को देवताओं का सेनापति माना जाता है, तो उसी बात की ओर यहाँ संकेत किया गया। मस्तक पर शंकर, और उनके मस्तक पर शंकर शिव शंकर शोभायमान थे। पद पद्मों पर श्रद्धा भर श्री राघव हुए प्रणत, और माता का ये सुंदर दैदीप्यमान स्वरूप देखकर श्रद्धा भाव से भर भर उठे श्री राम, और वे प्रणत झुक गए, मां के चरणों में झुक गए और हल्के धीमे धीमे स्वर में उनकी वंदना करने लगे। होगी जय होगी जय हे पुरुषोत्तम नवीन, कह महाशक्ति राम के वदन में हुई लीन। ये पंक्तियां बहुत महत्वपूर्ण और राम की शक्ति पूजा की अंतिम पंक्तियां हैं। मां ने तुरंत राम की आराधना से प्रसन्न होकर उन्हें वरदान दिया कि हे नवीन पुरुषोत्तम, तुम्हारी निश्चय ही इस युद्ध में विजय होगी, तुम्हें सफलता प्राप्त होगी और तुम अपने लक्ष्य यानी धर्म स्थापना के कार्य में सफलता प्राप्त करोगे। और ऐसा कहकर ये वरदान देकर महाशक्ति राम के वदन यानी मुख में विलीन हो गई। तो दोस्तों, ये हुआ हमारा आज का सत्र, जिसमें हमने राम की शक्ति पूजा से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों पर बात की, उसके कथासार को जाना और उसके चयनित अंशों को जिन पर अक्सर परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं उनको गहराई से समझ लिया। उम्मीद करती हूं कि ये सत्र आपके लिए बहुत बहुत उपयोगी रहा होगा। अगले सत्र के इंतजार में रहिए, जिसमें हम राम की शक्ति पूजा पर आधारित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर बातचीत करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।